Hello and welcome to 51st episode of knee pain relief series. I am doctor Varun Wasil और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे three big mistakes in knee pain exercises. जब भी Knee Pain की बात आती है तो लोगों को सबसे पहले डाउट होता है कि हमें कौन सी एक्सरसाइज करनी चाहिए और कौन सी अवॉइड करनी चाहिए। तो आजकल जैसे यंग पेशेंट्स में भी Knee Pain हो रहा है और उनको बहुत फील होता है कि हमें इतनी यंग एज में क्यों Knee Pain हो रहा है, और उनको जिम जाने का भी बहुत शौक है। तो कौन सी एक्सरसाइज जिम में करनी चाहिए, कौन सी अवॉइड करनी चाहिए, ये मैं आपको बताऊंगा। क्योंकि Knee Pain जो है यंग पेशेंट्स में होता है पटेला की वजह से, जो हमारा चपनी होता है उसकी वजह से। तो इसमें लोगों को सीढ़ी चढ़ते हुए पेन होता है या बैठते उठते पेन होता है। एक होता है नी का जॉइंट से पेन होता है या मेनिस्कस से पेन होता है, जिसमें हमारा ऐसा लगता है कि बोन में उसमें टक टक की आवाज़ आ रही है और बोन घिसने लगती है। तो इस तरह से जो पेन होता है उसमें हमें क्या अवॉइड करना चाहिए। तो तीन आपको एक्सरसाइज बताऊंगा जो आपने जिम में जाके नहीं करनी है, घर पे भी ऐसी तीन एक्सरसाइज बिल्कुल अवॉइड करनी है जिससे आपका Knee Pain बढ़ सकता है। अब वो कौन सी एक्सरसाइज है वो हम इस वीडियो में देखेंगे, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। फर्स्ट एक्सरसाइज आती है हमारी स्क्वाटिंग। जो लोग स्क्वाटिंग करते हैं वो आपको बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि लोगों का क्या होता है कि जब वो स्क्वाट करते हैं, पटेला जो होता है उसमें हमें 90 डिग्री से ज़्यादा उसको फोल्ड नहीं करना होता। अगर वो 90 डिग्री से आगे फोल्ड ज़्यादा होता है और उसके बाद वो हमें खड़े होना पड़ता है, एक्सटेंशन में जाता है, तो फिर उसकी जो प्रॉब्लम होती है वो बढ़ जाती है। तो बेसिकली इस एक्सरसाइज में हमें कुछ प्रिकॉशंस लेने पड़ेंगे। तो इसमें अगर आपको पेशेंट को करना ही है, अगर जिम में भी जा रहे हैं, कहीं पे भी घर पे भी कर रहे हैं, तो वॉल स्क्वाट्स यानी कि वॉल के साथ आप जो है सपोर्ट लेके वो आप कर सकते हैं, और वो भी उसमें भी आपको 90 डिग्री से ऊपर ऊपर रहना है, यानी कि इसको हाफ स्क्वाटिंग बोल सकते हैं। हाफ स्क्वाटिंग जो है वो थोड़ी सी एडवाइजेबल है, वो आप कर सकते हैं। अगर आप फुल स्क्वाट कर रहे हैं तो आपका Knee Pain भी बढ़ जाएगा, पटेला की इंस्टेबिलिटी भी बढ़ जाएगी। तो यही कारण होता है कि जब पेशेंट कहता है कि मैं घर अपना जिम में भी एक्सरसाइज बहुत कर रहा हूँ, मैं तो नी की स्ट्रेंथ के लिए बहुत एक्सरसाइज कर रहा हूँ, एक्चुअली इसमें आप स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज नहीं कर रहे हैं, आप उसकी फ्रिक्शन करवा करवा के ओवर यूज़ कर रहे हैं, जिसकी वजह से आपका पटेला जो है वो ठीक नहीं हो पा रहा है। क्योंकि यंग पेशेंट जो होते हैं, जिसकी एज ट्वेंटी से लेके फोर्टीज़ तक जो होता है, तो इसमें जो पेन होती है वो पटेला से रिलेटेड ज़्यादा होती है, तो इसीलिए हमें इसको अवॉइड करना चाहिए। तो वॉल स्क्वाटिंग जो है वो हम कर सकते हैं, बाकी फुल स्क्वाटिंग आपको अवॉइड करना है जिम में। सेकंड इंपॉर्टेंट आता है इसमें Cycling. जो Cycling बार बार करते रहते हैं, चाहे वो स्टैटिक Cycling हो चाहे दूसरी Cycling हो, और स्टैटिक Cycling वाले में तो रेजिस्टेंस भी बहुत इंक्रीज़ कर लेते हैं। तो अगर बार बार Cycling करेंगे उसमें फिर से वही कंपोनेंट आता है। नी क्या करता है, पहले पूरा फ्लेक्स होता है यानी कि फोल्ड होता है, फिर खुलता है, फिर फ्लेक्स होता है, फिर खुलता है। तो ऐसे फ्लेक्शन एक्सटेंशन जब नी की होती है, रेपिटेटिव मूवमेंट होता है, और फ्रिक्शन क्या होता है पटेला की बढ़ती जाती है। जितनी फ्रिक्शन बढ़ेगी उतनी इन्फ्लेमेशन बढ़ेगी और उतनी आपकी हीलिंग जो है वो डिले होती जाएगी, ये आपका हील नहीं हो पाएगा। इसलिए जो प्रॉब्लम है वो जल्दी आनी शुरू हो जाती है आजकल लोगों में।
आप मानेंगे नहीं, जो चीज़ पहले डीजनरेशन हमारे नी की 60 इयर्स में होती थी, आजकल वो 35 टू 40 इयर्स में ज़्यादा देखने को मिल रही है due to over use only. तो ये ओवर यूज़ वाला काम हमने बंद करना है। और इसके लिए रिलेटेड मैंने एक और वीडियो बनाया था कि हमें Knee Pain के लिए कैसे बैठ के उठना चाहिए, वो मैंने एक वीडियो बनाया हुआ, वो जाके आपने ज़रूर देख लें। और Knee Pain के रिलेटेड अगर आपको कोई एक्सरसाइज प्रोडक्ट चाहिए या आपको नी पिल्लो चाहिए रात को सोने के लिए, ताकि आपके नीज़ में जो स्पेस है वो कम ना हो, यानी कि बीच में स्पेस हम क्रिएट कर पाएँ ताकि हमारा Knee Pain कम हो सोते हुए भी, तो दोनों प्रोडक्ट आपको sukoon physical therapy की वेबसाइट पे जाके आप उसको ऑर्डर कर सकते हैं। नीचे लिखे नंबर पे आके जाके भी Knee Combo Offer कर सकते हैं, जिसमें एक्सरसाइज प्रोडक्ट्स प्लस ये नी पिलो जो है वो आपको भेज दिया जाएगा। तो नीचे लिखे नंबर पे जाके आप WhatsApp message करके उस प्रोडक्ट को ऑर्डर कर सकते हैं। तो हम बात कर रहे थे Cycling की। तो Cycling जब हम करेंगे तो पटेला का ओवर यूज़ होगा, तो हमें Cycling भी अवॉइड करना पड़ेगा। तो थर्ड इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज आती है हमारी Jumping. अब लोग क्या करते हैं, ज़्यादा स्किपिंग एक्सरसाइज शुरू कर देते हैं। एक तो वेट पहले ही बड़ा होता है, वेट कम करने के लिए वो रनिंग, जॉगिंग, स्किपिंग और Jumping एक्टिविटीज़ करते हैं। उससे जो डीजनरेशन होती है वो नी के लिए बहुत हार्मफुल है, क्योंकि जो वेट कम होना है आपका, एक तो वेट बढ़ा हुआ है, आप बढ़ा हुआ वेट उस जॉइंट पे डाल रहे हैं, तो एक बढ़ा हुआ वेट ऊपर से जंप के साथ, ऊपर से जर्क के साथ, तो मसल्स को स्टेबिलिटी लाने में बहुत टाइम लगता है। तो बार बार जब आप एक ही मोशन कर रहे हैं तो नी जो कार्टिलेज है वो डैमेज तो होगा ही होगा। इसके साथ साथ हमारे अंदर के टिश्यूज जो लिगामेंट्स हैं, मिनिस्कस हैं, वो भी डीजनरेट जल्दी होना शुरू कर देते हैं। तो आपको जब भी एक्सरसाइज करनी है वेट कम करने के लिए, तो उसको डाइट से कीजिए, या फिर आप अपनी जो exercise non weight bearing position में पहले करिए, वेट कम कर लीजिए, उसके बाद आप ये कर सकते हैं रनिंग, जॉगिंग। और उसको भी आप टाइमली जो है थोड़ा आप इस तरह से क्राइटेरिया बनाइए कि आपने डेली ये चीज़ नहीं करनी। जब वो डेली होने लगता है तो नी जो है वो उतनी जल्दी डीजनरेट होगा, क्योंकि नी हमारी एक मशीन है, मैकेनिक्स है। अगर आप इसको डेली उस उतना ही सिवियरिटी से यूज़ करेंगे तो वो ख़राब भी जल्दी होगा। तो इस तरह की डीजनरेशन को अवॉइड करना है। लास्ट में एक और इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज आती है जिसमें हम क्वाड्रिसेप्स कर्ल्स करते हैं वेट के साथ साथ, या हम नी प्रेस करते हैं इस तरह से वेट के साथ साथ। तो उसमें भी क्या होता है कि बार बार जब नी पूरा एक्सटेंशन के साथ वेट उसने लिया होता है और स्ट्रेट नहीं होता है, तो वहाँ पे भी हमारा जो नी का इंजरी का चांस है वो बढ़ जाता है, क्योंकि उस टाइम जो नी है वो लॉक्ड पोजीशन में होता है और उसके ऊपर वेट होता है। तो अगर आपने ऐसी एक्सरसाइज करनी है तो बेटर है कि आप वेट डालिए और सीधा लेट के स्ट्रेट लेग रेज एक्सरसाइज कीजिए क्वाड्रिसेप्स के लिए, वो ज़्यादा बेटर होगा।
अब आप परफेक्ट सपोर्ट के सारे प्रोडक्ट्स sukoon physical therapy की वेबसाइट पे जाके ऑर्डर कर सकते हैं। बैक सपोर्ट पिलो है, टेल बोन कुशन या नी एक्सरसाइज के लिए जितने भी प्रोडक्ट्स हैं वो डायरेक्टली आप ऑर्डर कर सकते हैं।
ये थी चार एक्सरसाइज जिसको हमें अवॉइड करना चाहिए जब भी आप जिम में जा रहे हैं, क्योंकि यंग पेशेंट्स जिनको Knee Pain होता है उनको बड़ा क्यूरियोसिटी होती है पूछने की कि हम कमेंट सेक्शन में भी पूछते हैं, कंसल्टेशन में भी पूछते हैं कि हमें कौन सी चीज़ जिम में अवॉइड करनी चाहिए, क्योंकि उनका जिम जाने का बहुत शौक है। इसी तरह के बैक के रिलेटेड, बैक में हमें बैक के रिलेटेड कौन सी एक्सरसाइज अवॉइड करनी है जिम में जाके, वो भी मैं एक वीडियो नेक्स्ट बनाऊंगा। तो पहले नी के बारे में इसलिए बनाया क्योंकि नी के काफ़ी क्वेश्चन इकट्ठे हो गए थे। तो ये हमने तीन चार एक्सरसाइज अवॉइड करनी है। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, सबके साथ शेयर कीजिए, चाहे कोई यंग है चाहे ओल्ड है, उसको पता होना चाहिए घर पे या जिम में इस तरह की एक्सरसाइज अवॉइड करेंगे तो नी उनका ज़्यादा चल पाएगा। और उसकी बजाय क्या एक्सरसाइज कर सकते हैं वो भी मैंने आपको बता दिया है। एक आप वॉल स्क्वाट्स कर सकते हैं और वो भी आपको पूरा 90 डिग्री तक नहीं जाना, 90 डिग्री से थोड़ा उठ, उठ जाना है। सेकंड, आप स्ट्रेट लेग रेज कर सकते हैं वेट कफ के साथ। तो आपको वेट कफ ऑर्डर करना है, नी के रिलेटेड कोई भी प्रोडक्ट को ऑर्डर करना है तो हमारी वेबसाइट पे जाके ऑर्डर कर सकते हैं या नीचे लिखे नंबर पे जाके WhatsApp message करके कॉम्बो ऑर्डर कर सकते हैं। तो हमारा चैनल जो है उसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि इसका एक भी वीडियो मिस करने वाला नहीं है। और साथ ही साथ मुझसे वन टू वन कंसल्ट करना है तो नीचे लिखे नंबर पे जाके अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हो, उसकी छोटी सी फीस है, उसको पे करके आप वन टू वन कंसल्ट कर सकते हैं। Have a nice day, take care of yourself.